Hello everyone, आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे credit card portability के बारे में। आइए जानते हैं rbi ने क्या कहा है अपने सर्कुलर में। ग्राहकों की परेशानियों को देखते हुए भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि rbi आए दिन नियमों में कुछ न कुछ बदलाव करते रहता है। रिजर्व बैंक अब इस मामले में एक नया बदलाव करने की तैयारी में है। भारत में creditcard का इस्तेमाल करने वाले तेजी से बढ़ रहे हैं। बैंकिंग सेवाओं के विस्तार के साथ ही creditcard की पहुंच भी बढ़ रही है। इसके साथ ही creditcard से जुड़े नियमों में भी बदलाव हो रहा है। ये बदलाव अमल में आने के बाद creditcard के मामले में भी ग्राहकों को उसी तरह से पोर्ट करने की सुविधा देगा जैसा अभी मोबाइल नंबर के मामले में मिलता है। आइए जानते हैं क्या है card network portability. Card network portability का मतलब उपभोक्ता मौजूदा अपने कार्ड को एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में ट्रांसफ़र कर सकता है। जैसे हम एक ही फ़ोन नंबर रखते हुए अपने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर को बदल सकते हैं, ठीक उसी तरह कार्ड नेटवर्क पोर्टेबिलिटी कार्ड धारकों को एक अलग पेमेंट नेटवर्क पर स्विच कर सकता है, अपने मौजूदा कार्ड के बैलेंस और क्रेडिट हिस्ट्री को बिना चेंज किए हुए। जानिए आपको कैसे फ़ायदा होगा। जैसे कि अगर आपके पास किसी बैंक का creditcard है और आप उससे पेमेंट करना चाहते हैं तो दुकानदार के पास भी उस बैंक का पेमेंट नेटवर्क होना चाहिए। अगर नहीं होता है तो आपको पेमेंट करने में परेशानी हो जाती है। इसकी मुख्य वजह है अलग अलग network payment system. Reserve bank के नए नियम के बाद चाहे मास्टर कार्ड हो, वीजा कार्ड हो, अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड हो या फिर भारत सरकार का रुपे कार्ड हो, हर जगह हर नेटवर्क पर आपका पेमेंट एक्सेप्ट कर पाएगा। rbi के सर्कुलर के मुताबिक एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस से creditcard, डेबिट कार्ड और प्रीपेड कार्ड ग्राहक अपने नेटवर्क को पोर्ट कर सकेंगे। फॉर एग्जाम्पल, कार्ड उपयोगकर्ता अपनी पसंद के अनुसार वीजा कार्ड से मास्टर कार्ड, रूपे या किसी अन्य नेटवर्क पर या इसके विपरीत पोर्ट कर सकेंगे। या बिल्कुल उसी तरह होगा जैसे आप अपना मोबाइल का सिम कार्ड एक ऑपरेटर से दूसरे ऑपरेटर में चेंज करते हैं। आइए जानते हैं देश में कुल कितने हैं कार्ड नेटवर्क है। फिलहाल भारत में पांच creditcard नेटवर्क हैं। पहला वीज़ा, दूसरा मास्टर कार्ड, तीसरा रुपे, चौथा अमेरिकन एक्सप्रेस और पांचवा डाइनर्स क्लब। rbi का सर्कुलर लागू होने के बाद यूजर्स एक अक्टूबर से अपने कार्ड को एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में पोर्ट कर पाएंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक हंसते रहे, स्वस्थ रहे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।